जमाद चाहरूम मजमुन इलमर्याजी सबक नमबर आठ वक्ति की पहमाईश बच्चो इस सबक के तमहीदी वीडियो में हमने देखे थे कि घड़ी की मदश से वक्ति जो किस तरह देखा जाता है साथ-साथ इस वक्त को जो है अददों की सुरत में जो किस तरह लिखा जाता है तो चलिए हम देखते हैं कि सबक में घड़ी के मदश से वक्ति कीस तरह देखा जाएगा सबक नमबर आठ वक्ति की पहमाईश यहां हमें एक घड़ी दी हुई है इस घड़ी का अगर कभी हम मुशायदा करें तो एक से लेके बारा तक नम्बात हम पुए हाँ पर दी हुए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ताट, नव, दस, ग्यारा, बारा इस घड़ी के अंदर दो सुई यह दी हुई है एक छोटी सुई एक बड़ी सुई छोटी सुई को घंटा सुई कहा जाता है बड़ी सुई को मिंड सुई कहा जाता है अब हमें करना क्या है कि घड़ी देखना है और घड़ी देखकर वक्त तै करना है और उसे अदद में किस मिंट हुए यह तो हमने देख लिए कि घड़ी के अंदर एक बच कर 30 मिंट हुए मगर हम देखते हैं कि एक बच के 30 मिंट जो यह किस तरह हुए अगर कभी हम इस घड़ी का मुशायदा करें तो दो अददों के दर्मियां यहां पर पांच रकीले दीव हुई है या बारा से दूट के पांच का पाड़ा उस मकाम अगर कभी पढ़ेंगे तो हम आसानी से लिए वक्त पता सकते हैं देखिये कितने बज़े हैं घंटे की डर्मियां यह एक और दो के दर्मियान हैan है कि सुई 6 पर है इसलिए एक बच कर 30 मिंट हुए अगर कभी हम 5 का पाड़ा 6 तक पड़े तो 5 चक के 30 याने एक बच कर 30 मिंट हुए अब हम इसकी मश्क खल करेंगे मश्क में देखिए हमको क्या दिया हुआ है जील की घडियों में नजर आने वाला वक्त घंटे और मिंट में लिखिए यहां पर हमें कुछ घडिया दी हुई है घडियों की नीचे खाली जगा भी दी हुए इन खाली जगाओं में हमें लिखना है कि इन घडियों में जो कितने बचे है चलिए अब हम यहां पर एक मिसाल लेते हैं यहाँ पर हमें घड़ी दी हुई है जिसमें घंटा सुई एक और दो के दर्मियान है मिंट सुई नौ पर है याने पांच का पाड़ा अगर कभी हम नौ तक पड़ेंगे पांच पांच दूनी दस पांच तिया पंदरा पांच चोग बीस पांच पच्छिस पांच पांच आटए-चालिछ पांच नाम पैतालिस यानए एक बचकर पैतालिस मिंट हुए या फिर अगरहbir हम बारा से कभी छूटी लखी लोग को किनना शुरू करेंगे यह नौब मकाम तक तो हम देखेंगे कि छूटी-छूटी लखिले किनी लखी ले कितनी बचालिस य Сейчас ए 20 25 25 25 साथ 25 याने दो बच कर 25 मिंट हुए याने इस घड़ी में कितना टाइम हुआ दो बच कर 35 मिंट कि अब हम आपर तीसरी मिसाल लेंगे जिसमें घंटा सुई टीन और चार के दर्मियान है और मिंट सुई 8 पर है यानि 5 का पाड़ा अगर कभी हम 8 तक पड़े, 8-1, 5-1-5, 5-2-10, 5-3-15, 5-4-20, 5-5-25, 5-6-35, 5-7-35, 5-8, 40 यानि कितना टाइम हुआ इस घड़ी के अंदर तो 3 बचकर 40 मिंट हुए या फिर 12 से अगर कभी हम इन छोटी लाकी रोको गिनना शुरू करें तो 8 जो अदद यहाँ पर लिखाओ है तो छोटी लाकीरे कुल कितनी है? 40 यानि 3 बचकर 40 मिंट इस घड़ी में वक्त हुआ अब हमको यहाँ पर कुछ घड़ी दिव हुए मश्ख के नमबर 2 के अंदर यहाँ पर हमें कुछ घड़ी हिए दिव है मगर इन घड़ी Q में बताना है अग और कँ कोंगा चलिया हम इन मिंसाल नंबर 2 लेते हैं यहाँ पर वक्त क्या हुआ हुआ है 5 बचकर 55 मिंट तो सबसे पहले हम यहाँ पर घंटा जो सुई है हमारी 5 और 6 के दर्मियान जो होगी इसी तरीके से मिंट हमको यहाँ पर 55 याने 12 अगर कभी हम छोटी लगी रिखिनना शुरू करें तो 55 जहाँ पर हमारी छोटी लगी आएंगी वहाँ पर हमको यह बड़ी मिंट आयें इसी तरीके सामें दूसरी मिसाल दिवें यांपर 12 बचकर 15 म में तब हमें यह देखना है कि घंटा सुई कहां पर आईए और मिंट सुई कहां पर आईए जाहिर सी बात हमें हमें पर 12 बच के दिया वाय और 15 मिट दियो है तो घंटा सुई जो है 12 पर रही है और साथ-साथ मिट सुई जो है 12 से अगरम 15 के लिए गिरे तो कितने पर आई है यह तीन पर आई है याने 12 बच के 15 मिट हुए कि अग्या पूप